चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग question no. 4 को सॉल्व करते हैं। देखिए question no. 4 के वन में क्या कहा जा रहा है, सारणिक का प्रयोग करके 1 2 और 3 6 को मिलाने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। इन बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा का हमें समीकरण ज्ञात करना है। हम मान लेते हैं हमारा ये जो बिंदु है ये क्या है, ए है। बिंदु ए का निर्देशांक हमें क्या दिया है, 1 2 दिया है। और इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा का समीकरण हमें बताना है। इस बिंदु को हम लोग क्या मान ले रहे हैं, बिंदु हमारा बी है और जो बिंदु बी है इसका निर्देशांक हमें क्या दिया है, 3 6 दिया है। इन दोनों बिंदुओं को हम लोग मिला देते हैं तो ये जो रेखा आपको दिख रही है हमें इसी का समीकरण निकालना है। तो हम लोग एक बिंदु और मान लेते हैं, हम मान लेते हैं कि ये जो हमारा बिंदु ए बी से रेखा बन रहा है इस पर कोई एक बिंदु है जिसका निर्देशांक एक्स वाई है, इस तरीके से है। अब देखिए ये जो रेखा है ए बी पर ये जो बिंदु पी है इनसे बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, जीरो। जीरो क्यों होगा, क्योंकि देखिए कैसे हैं, संरेख हैं। इसी कॉन्सेप्ट का यूज करके हम लोग रेखा का समीकरण निकालने वाले हैं। जो अब तक हमने किया उसको लिख लीजिए। माना ए बिंदु 1 2 और बी 3 6 को मिलाने वाली रेखा पर कोई बिंदु पी ऑफ एक्स वाई है, ये बिंदु पी ऑफ एक्स वाई है, अतः बिंदु ए बी और पी संरेख होंगे। ये जो बिंदु ए बी पी है कैसे होंगे, संरेख होंगे। संरेख क्यों होंगे, क्योंकि ए जो हमारा बिंदु से बनने वाला रेखा है ये बिंदु पी उसी पर तो है ना, तो इसलिए संरेख होंगे। और इनसे बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा, शून्य होगा। तो चलिए हम लोग क्षेत्रफल का फॉर्मूला अप्लाई करते हैं त्रिभुज के क्षेत्रफल का। तो क्षेत्रफल क्या होता है त्रिभुज का, one upon two X one Y one one X two Y two one X three Y three one. ये हमारा फॉर्मूला हो गया। इसमें वैल्यूज को रख दीजिए, तो वैल्यूज को रखिए, देखिए क्या हो जाएगा, one upon two X one कितना है, वन है, वाई वन टू है, वन। इसी तरीके से थ्री सिक्स वन और पी ऑफ एक्स वाई बिंदु एक्स वाई वन। अब इन बिंदुओं से जो हमारा त्रिभुज बनेगा उसका क्षेत्रफल क्या होगा, जीरो होगा। तो क्षेत्रफल हम लोग जीरो लिख देते हैं। हल कर लीजिए, देखिए क्या हो जाएगा, इसको आप इस तरफ भेज दीजिए तो जीरो इंटू में टू हो जाएगा, यहाँ पे क्या है, इसको हम लोग इस पंक्ति के अनुदिश इसका प्रसार करते हैं। तो वन ले लीजिए, वन लीजिए, इस पंक्ति को छोड़ दीजिए, इस कॉलम को छोड़ दीजिए, जो बच रहा है उसको मल्टीप्लाई करके लिखिए, सिक्स इंटू में वन सिक्स, माइनस लगाइए, वाई इंटू में वन क्या हो जाएगा वाई। देखिए हमने इसको प्लस लिया, इसको हम लोग क्या लेंगे माइनस, और इसको हम लोग किस आधार पे ले रहे हैं, इसको हम लोग किस आधार पे ले रहे हैं, minus one to the power I plus J. देखिए यहाँ पे हमारा क्या था, आई हमारा वन है, जे भी वन है, तो minus one to the power one plus one क्या हो जाएगा टू, और माइनस वन की पावर टू हमारा हो जाएगा वन, तो इसलिए हमने यहाँ पे वन इंटू में वन, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, लिखिए minus one to the power क्या हो जाएगा, आई क्या है हमारा वन है, जे क्या है टू है, तो क्या हो जाएगा minus one to the power three, और minus one to the power three क्या हो जाएगा माइनस वन, तो इसलिए हम लोग यहाँ पे क्या लेंगे माइनस वन इंटू में क्या हो जाएगा टू। समझ गए आप लोग। अब हमने टू लिया, इस पंक्ति को छोड़ दीजिए, इस कॉलम को छोड़ दीजिए, जो बच रहा है उसको सॉल्व करिए। थ्री इंटू में वन क्या हो जाएगा थ्री, माइनस एक्स इंटू में वन क्या हो जाएगा एक्स। देखिए प्लस माइनस ए वाला हमारा क्या होगा प्लस। नेक्स्ट, इस पंक्ति को छोड़ दीजिए, इस कॉलम को छोड़ दीजिए, तो थ्री इंटू में वाई थ्री वाई हो जाएगा माइनस सिक्स एक्स। सॉल्व कर लीजिए स्टूडेंट्स इसको आप लोग। ये हमारा इस तरफ का है, यहाँ पे क्या हो जाएगा जीरो, जीरो को टू से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो, यहाँ पे हो जाएगा सिक्स माइनस वाई माइनस दो गुणे एक करेंगे दो, दो तीन छः, माइनस छः हो गया, माइनस दो इंटू में माइनस एक्स कितना हो जाएगा प्लस दो एक्स, यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा three y minus six x. अब देखिए क्या हो जाएगा minus y plus three y क्या हो जाएगा plus two y, a plus six minus six cancel हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए two x minus six x कितना हो जाएगा minus four x is equal to zero. इस माइनस फोर एक्स को आप इस तरफ लेकर के आइए, क्या हो जाएगा four x is equal to two y. काट दीजिए, देखिए दो एक के दो, दो दूनी चार, और यहाँ पे हमारा क्या हो गया two x is equal to y. देखिए हमारे पास ये जो रेखा थी, इस रेखा का समीकरण हमारे पास क्या आ गया two x is equal to y. लिखिए अतः बिंदु ए वन टू और बी थ्री सिक्स को मिलाने से को मिलाने से बनने वाली रेखा का समीकरण समीकरण two x is equal to y है। तो स्टूडेंट्स, इस तरीके से हमने इस question number फोर के वन को सॉल्व किया। तो चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग इसके सेकंड नंबर को सॉल्व करते हैं। इसका सेकंड नंबर भी हमें यही दिया है, हमें देखिए क्या दिया है, इसका सेकंड नंबर हमें दिया है, क्या दिया है, सारणिकों का प्रयोग करके थ्री वन और नाइन थ्री को मिलाने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। कॉन्सेप्ट हमारा वही लगेगा जो भी इसके पहले वाले में हमने लगाया। इसमें हम लोग मान लेते हैं, माना बिंदु ए थ्री वन और बी नाइन थ्री को मिलाने वाली रेखा पर कोई बिंदु क्या है, पी ऑफ एक्स वाई है। अतः बिंदु ए बी पी कैसे होंगे, संरेख होंगे। और अगर ये संरेख हो जा रहे हैं तो इनसे बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसी कॉन्सेप्ट का हम लोग यूज करेंगे। तो लिखिए क्षेत्रफल इज इक्वल टू क्या होता है, फॉर्मूला लिख लीजिए, one upon two x one y one one x two y two one x three y three one. क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, zero. One upon two x one कितना है, three one, x one three है, वाई वन वन है, वन। नेक्स्ट एक्स टू कितना है, नाइन है, वाई टू कितना है, थ्री वन, यहाँ पे एक्स वाई वन। हल कर लीजिए स्टूडेंट्स इसको, देखिए क्या हो जाएगा। इसको हम लोग इस तरफ भेजेंगे तो जीरो इंटू में टू हो जाएगा, बटे में इधर जाएगा, मल्टीप्लिकेशन के साथ में हो जाएगा। और इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, देखिए क्या हो जाएगा। हम लोग इस पंक्ति के अनुदिश इसका प्रसार करेंगे तो लिखिए थ्री इंटू में क्या हो जाएगा, इसको छोड़िए इसको छोड़िए, थ्री को वन से मल्टीप्लाई करिए क्या हो जाएगा, थ्री माइनस इसको इससे मल्टीप्लाई करिए वाई, इसको हमने प्लस लिया, इसको क्या लेंगे माइनस। देखिए हमने वन लिया, इसको छोड़िए इसको छोड़िए, नाइन को वन से मल्टीप्लाई करिए नाइन, फिर एक्स को वन से मल्टीप्लाई करिए क्या हो जाएगा एक्स, यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस। किस आधार पे ले रहे हैं, इसके पहले वाले question में हमने आपको बताया, हमारा लेने का आधार वही रहेगा। वन लीजिए, फिर इसको छोड़िए, इसको छोड़िए, नाइन को वाई से मल्टीप्लाई करिए, क्या हो जाएगा nine y minus three x. हल कर लीजिए, यहाँ पे हो जाएगा zero is equal to multiply करिए, तीन त्रिक का नौ माइनस थ्री वाई, माइनस क्या हो जाएगा नाइन माइनस वन इंटू में माइनस एक्स क्या हो जाएगा प्लस एक्स। फिर वन से मल्टीप्लाई करिए nine y minus three x. हल कर लीजिए इसको, देखिए कि देखिए plus nine minus nine cancel हो जाएगा, plus x minus three x क्या हो जाएगा minus two x, minus three y plus nine y क्या हो जाएगा प्लस सिक्स वाई। इस माइनस टू एक्स को इस तरफ भेजिए, क्या हो जाएगा plus two x is equal to six y और दो एक के दो, दो तिया छः। हमारे पास क्या आ गया x is equal to three y. देखिए हमारी रेखा का समीकरण क्या आ गया x is equal to three y. लिखिए अतः, अतः बिंदु ए ऑफ थ्री वन और बी ऑफ नाइन थ्री को मिलाने वाली रेखा पर मिलाने वाली रेखा समीकरण क्या है x is equal to three y है। तो माय डियर स्टूडेंट, इस तरीके से हमने इस question no 4 के सेकंड नंबर को भी सॉल्व कर लिया। तो चलिए गाइज आप लोग पढ़ते रहिए। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए गाइज आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.